Good morning everyone, welcome back to Tayari Online. मैं हूं सुधा। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं 2 March 2021 के Daily Current Affairs MCQ के बारे में और साथ ही जानेंगे इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। ये वीडियो आपके सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को आप एंड तक देखें, बीच में स्किप बिल्कुल ना करें। वीडियो में बताए जाने वाले सभी क्वेश्चंस जो हैं वह आपके आने वाले एग्जाम्स में अवश्य पूछे जाएंगे, क्योंकि सभी क्वेश्चंस जो हैं वह लेटेस्ट Current Affairs हैं। GK current affairs and latest updates के लिए Tayari Online को सब्सक्राइब करें। आप हमसे इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहेंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए, पहला क्वेश्चन हमारा है, भारत के ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान P S L V C fifty one के जरिए हाल ही में कितने उपग्रह अंतरिक्ष में भेजे गए हैं? तो देखिए, हाल ही में 19 उपग्रह जो हैं वह P S L V C fifty one के द्वारा भेजे गए हैं। और यह कब भेजा गया है? तो देखिए, यह भेजा गया है 28 फरवरी 2021 को। क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, भारत के ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान P S L V C fifty one के जरिए हाल ही में 19 उपग्रह अंतरिक्ष में भेजे गए हैं। ये उपग्रह आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में स्थित Satish Dhawan space centre S D S C से लॉन्च किए गए हैं। इन सैटेलाइट्स में चेन्नई के स्पेस किड्स इंडिया का सतीश धवन एस टी भी शामिल किया गया है। चलिए इससे रिलेटेड और भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जान लें। तो यह देखिए कि इस रॉकेट में 637 किलो की ब्राजीलियाई सैटेलाइट्स अमेजोनिया एक सहित 18 अन्य सैटेलाइट्स अंतरिक्ष में भेजे गए हैं, जिसमें 13 जो है वह अमेरिका का सैटेलाइट है। चलिए आपको यह भी बता दिया जाए कि सैटेलाइट्स में चेन्नई की स्पेस किड्स इंडिया के द्वारा क्या भेजा गया है। तो देखिए, इसके द्वारा भेजा गया है एसडी कार्ड में भगवत गीता के इलेक्ट्रॉनिक प्रति। क्या भेजा गया है? एसडी कार्ड में भगवत गीता की एक इलेक्ट्रॉनिक प्रति जो है वह भेजा गया है। इसके अलावा सैटेलाइट पे हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर भी लगाई गई है। आप हमें कमेंट में बताएं कि इसरो के चीफ कौन हैं। P S L V C fifty one जो है वह ब्राज़ील द्वारा डिज़ाइन एवं इंटीग्रेटेड किया हुआ पहला सैटेलाइट है जिसे भारत ने लॉन्च किया है। तो सैटेलाइट से रिलेटेड हमने बहुत सारी जानकारी ले ली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत के निर्वाचन आयोग ने हाल ही में भारत के कितने राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश के लिए विधानसभा चुनाव कार्यक्रम की घोषणा की है? तो देखिए, भारत के 4 राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, अभी हाल ही में भारत के चार राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। देखिए कौन-कौन से राज्य हैं, तो असम है, केरल है, तमिलनाडु है और पश्चिम बंगाल है, और एक केंद्र शासित प्रदेश है पुदुचेरी, यहाँ भी चुनाव होने वाले हैं। विधानसभा चुनाव परिणाम 2 मई को घोषित किया जाएगा। साथ ही सीईसी ने आगे राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2021 के विषय हमारे मतदाताओं को सुरक्षित, सूचित और सतर्क बनाना है। तो देखिए इस मतदान का विषय क्या है, यह आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए इस बार 2021 में जो मतदान होने वाला है उसका विषय है हमारे मतदाताओं को सुरक्षित, सूचित और सतर्क बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है 29 फरवरी को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो देखिए पहला है आत्मा चोट जागरूकता दिवस, दूसरा है विश्व नागरिक रक्षा दिवस, तीसरा शून्य भेदभाव दिवस और चौथा है तीनों दिवस। तो देखिए तीनों दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए। तो 29 फरवरी को विश्व भर में सेल्फ इंजरी अवेयरनेस डे, आत्म चोट जागरूकता दिवस, वर्ल्ड सिविल डिफेंस दिवस, विश्व नागरिक रक्षा दिवस और जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे यानी शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत सरकार के किस मंत्रालय ने पश्चिम बंगाल में राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2021 का तीसरा और अंतिम संस्करण आयोजित किया? तो देखिए यह संस्करण जो है वो आयोजित किया गया है संस्कृति मंत्रालय के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब हम पश्चिम बंगाल के बारे में जान ले। तो पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता। पश्चिम बंगाल के गवर्नर हैं जगदीप धनखड़। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी और पश्चिम बंगाल का सबसे बड़ा शहर कोलकाता है। चलिए आपको यह भी बता दिया जाए कि पश्चिम बंगाल के पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं। तो देखिए पश्चिम बंगाल के पड़ोसी देशों में नेपाल है, सिक्किम है, भूटान है, असम, बांग्लादेश, ओडिशा, झारखंड और बिहार है। क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए। भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय ने हाल ही में पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद में राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2021 का तीसरा और अंतिम संस्करण आयोजित किया है। आपको ध्यान रखना है कि यह कहाँ आयोजित किया गया है, तो पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद में, और यह तीसरा और अंतिम संस्करण है। इस महोत्सव की शुरुआत स्थानीय कलाकारों द्वारा रंगारंग प्रदर्शनों के साथ हुई, जिसमें बाउल गान, अलकुप गान, लेटो गान, झुमुरिया और रंपा लोक नृत्य शामिल थे। अगर आप Current Affairs का पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमें ज्वाइन करें टेलीग्राम पे। टेलीग्राम पे आपको Current Affairs का पीडीएफ मिल जाएगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में किसने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए Tekanpur Delhi junction special train को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया? तो देखिए यह किया गया है पीयूष गोयल के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। आप हमें कमेंट में बताएं कि टकनपुर जो है वह किस राज्य में स्थित है। क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए तो हाल ही में केंद्रीय रेल, वाणिज्य तथा उद्योग, उपभोक्ता कार्य तथा खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्री पीयूष गोयल ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए Tekanpur Delhi junction special train को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। उन्होंने कहा है कि नए आधुनिक सुरक्षित एलएचबी कोच वाली पूर्णागिरी जनशताब्दी ट्रेन शुरू होने से क्षेत्र में पर्यटन और कनेक्टिविटी को बढ़ावा मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने किस राज्य में मोन मेडिकल कॉलेज की आधारशिला रखी है? तो देखिए मोन मेडिकल कॉलेज की आधारशिला रखी गई है नागालैंड में। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने हाल ही में नागालैंड राज्य में मुख्यमंत्री श्री नेफ्यू रियो की उपस्थिति में मोन मेडिकल कॉलेज की आधारशिला रखी। साथ ही उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के दूरदर्शी नेतृत्व में शीर्ष राजनीतिक नेतृत्व द्वारा योजनाबद्ध तरीके से पूर्वोत्तर के समग्र विकास की योजना बनाई जा रही है। चलिए नागालैंड के बारे में जान लें तो नागालैंड की राजधानी है कोहिमा। नागालैंड का सबसे बड़ा शहर है दीमापुर। नागालैंड के राज्यपाल हैं आर एन रवि और नागालैंड के मुख्यमंत्री हैं नेफ्यू रियो। विधानमंडल में देखिए तो नागालैंड की विधानसभा में कुल सीटें हैं साठ। भारतीय संसद में देखिए तो राज्यसभा में एक सीट है और लोकसभा में भी एक सीट है। उच्च न्यायालय है गुवाहाटी उच्च न्यायालय। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, बुल्गारिया में एस्ट्रेंजा मेमोरियल बॉक्सिंग टूर्नामेंट में बॉक्सर दीपक कुमार ने कितने किलोग्राम वर्ग में सिल्वर मेडल जीता है? तो देखिए इन्होंने बावन किलोग्राम में सिल्वर मेडल जीता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। यहाँ देखिए ये हैं मुक्केबाज दीपक कुमार। इन्होंने बहत्तरवें एस्ट्राजा मेमोरियल टूर्नामेंट के फाइनल में हारकर रजत पदक प्राप्त किया है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, बुल्गारिया में एस्ट्रेंजा मेमोरियल बॉक्सिंग टूर्नामेंट में बॉक्सर दीपक कुमार ने फाइनल में डेनियल एसेनोव से तीन दो से हारकर बावन किलोग्राम वर्ग में सिल्वर मेडल जीता है। आपको यह ध्यान रखना होगा कि दीपक कुमार जो हैं वह किससे हारे हैं फाइनल में, तो डेनियल एसोनोव से हारे हैं। साथ ही इसी टूर्नामेंट में नवीन बोरा ने उनहत्तर किलोग्राम में ब्रॉन्ज मेडल जीता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, इंडियन रेसलर विनेश फोगाट ने आउटस्टैंडिंग यूक्रेनियन रेसलर्स और कोचेज मेमोरियल टूर्नामेंट में कौन सा मेडल जीता है? तो देखिए विनेश फोगाट ने जीता है gold medal. Option number A इसका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, इंडियन रेसलर विनेश फोगाट ने हाल ही में यूक्रेन की राजधानी कीव में चल रहे आउटस्टैंडिंग यूक्रेनियन रेसलर्स और कोचेज मेमोरियल टूर्नामेंट में गोल्ड मेडल जीता है। तिरपन किलोग्राम वेट कैटेगरी इवेंट के फाइनल में खेल रत्न से सम्मानित विनेश ने 2017 की वर्ल्ड चैंपियन और वर्ल्ड नंबर सात बेलारूस की कलाजिंस्काया को हराया है। तो देखिए यहाँ कई इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखना है। तो यहाँ जो है विनेश फोगाट, उन्होंने किसे हराया है? तो देखिए वर्ल्ड नंबर सात बेलारूस की खिलाड़ी हैं कलाजिंस्काया, इन्हें हरा करके उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, इंडियन प्रीमियर लीग 2021 से पहले किंग्स इलेवन पंजाब ने अपना नाम बदलकर क्या कर लिया है? तो देखिए किंग्स इलेवन पंजाब ने अपना नाम बदलकर रख लिया है Punjab Kings. Option number C इसका करेक्ट आंसर है, उसने अपना नाम रखा है पंजाब किंग्स। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, इंडियन प्रीमियर लीग की फ्रेंचाइजी किंग्स इलेवन पंजाब ने चेन्नई में 2021 के लिए होने वाले खिलाड़ियों की नीलामी से पहले अपना नाम बदलकर पंजाब किंग्स कर लिया है। टीम के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सतीश मेनन ने ब्रांड की नई पहचान के बारे में कहा, पंजाब किंग्स एक अधिक विकसित ब्रांड नाम है और हम समझते हैं कि यह हमारे लिए मुख्य ब्रांड पर ध्यान देने का सही समय है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, जिलिंग, लैंगलोटा और गुवाली लौह अयस्क ब्लॉक जो हाल ही में खबरों में थी, किस राज्य में स्थित है? तो देखिए यह स्थित है ओडिशा राज्य में। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, केंद्रीय खान मंत्री प्रहलाद जोशी और ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने संयुक्त रूप से ओडिशा की दो नई लौह अयस्क खदानों में उत्पादन का उद्घाटन किया। इन दो लौह अयस्क खदानों का नाम है जिलिंग लंगलोटा लौह अयस्क और दूसरा है गुवाली लौह अयस्क। इन खदानों में ओडिशा के लिए लगभग पाँच हजार करोड़ रुपए का वार्षिक राजस्व और विभिन्न प्रकार के रोजगार के अवसर भी पैदा किए जाएंगे। चलिए ओडिशा के बारे में जान लें तो ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर है, सबसे बड़ा शहर भुवनेश्वर है। ओडिशा के राज्यपाल हैं गणेशी लाल, मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक। विधानमंडल में देखिए तो विधानसभा में ओडिशा की कुल एक सौ सैंतालीस सीटें हैं। भारतीय संसद में देखिए तो राज्यसभा में दस सीटें हैं और लोकसभा में बीस सीटें हैं। उच्च न्यायालय है उड़ीसा उच्च न्यायालय।
Daily current affairs MCQ का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल हो, आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर अवश्य कर दें। अगर आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए दिन नए प्रश्नों के साथ। आप सभी का धन्यवाद।